Hello friends, welcome to Archana creation. आज मैं आपके लिए एक बेबी गर्ल का sweater का पैटर्न लेके आई हूँ। ये sweater हमारा साढ़े तीन से चार साल के बच्चे के लिए है। इसमें नीचे पूरी frill वाला, डबल frill वाला बॉर्डर बनाया हुआ है। स्लीव्स में भी frill है और गले में भी frill इसमें लगाई गई है। और इसको ऐसे मल्टी शेड का तो ऊन है बेसिकली ये, मगर जो इसमें ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन लगा के इसमें डिज़ाइन डाल के इसको ऐसे बनाया है। और इसमें जो frill वाला बॉर्डर है और गले का वीडियो मैं ऑलरेडी पहले पोस्ट कर चुकी हूँ, तो ये आप उससे देख के भी बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, हमको ये फ्रॉक कैसे बनानी है।
ये देखिए, इस sweater की स्टार्टिंग मैंने सेवेंटी फंदों से करी है। बैक पार्ट में सेवेंटी फंदे डाले हैं, ये मेरा बैक पार्ट है। और इसमें ऐसे frill लगा रखी है, नीचे जो इसमें डबल frill वाला इसमें बनाया हुआ है। तो इसमें जो मैंने frill बना रखी है, इसका वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ, उससे आप देख के बना सकते हैं। आगे के पार्ट और पीछे के पार्ट दोनों में बराबर से फंदे पड़े हैं, सेवेंटी पीछे भी हैं और सेवेंटी हमारे आगे के पार्ट में हैं। तो चलिए इसका आगे का ऊपर का पार्ट तैयार करते हैं। ये देखिए, ऐसे आगे का पार्ट हमारा ये ऐसे बिन के तैयार हुआ और ये हमारा हो गया है लगभग साढ़े नौ इंच का है, दस इंच से थोड़ा कम है, इतना हो गया है। इसके बाद यहाँ से अब हम इसमें नेक्स्ट कलर लगाएँगे, जो डिज़ाइन हम ऊपर का राउंड शेप में बनाएँगे वो बनाएँगे। तो ये नेक्स्ट कलर लगाया यहाँ पे, ब्लू कलर, जिस कलर से इसमें हमने frill लगाई है, बनाई है, उसी कलर से इसमें डिज़ाइन भी बनाएँगे। तो ये जो स्टार्टिंग के फंदे बिनेंगे हम, एक दो तीन चार पाँच, और इस वाले फंद जो हमारा वाइट ऊन है इसको भी इसके साथ ऐसे ही लेते हुए चलेंगे। ये लगभग हम पंद्रह फंदे बिनेंगे और इसको इसमें साथ ऊन, इसको वाइट वाला ऊन हमको इस साइड पे लाना है। छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और ये पंद्रह। ये पंद्रह फंदे हमारे हो गए एक कलर से। इसके बाद के इस साइड के सारे फंदे हम ये जो हमारा नेक्स्ट कलर है, जो बेस का कलर है, उससे बनाएँगे।
ये देखिए हमारी पूरी सीधी रो कंप्लीट हो गई और उल्टी रो पे आने पे जो आ, हमारा ये ब्लू वाला जो वाइट इस सिलाई पे हमारे दो वाइट फंदे हैं मल्टी शेड वाले इनको अब मैं ब्लू बनाऊँगी। ऐसे इनको ब्लू बनाया और बाकी के फंदे इस साइड के पूरे ब्लू तो रहेंगे ही रहेंगे प्लस दो फंदे और हमारे इस साइड से जो हमारी राइट हैंड लेफ़्ट हैंड की सिलाई में फंदे थे इसमें हमने दो फंदे ब्लू के और ऐड करा दिए। और इस तरीके से हमारे इस जो ब्लू फंदे अभी पंद्रह थे पंद्रह से मैंने स्टार्ट किया अब दो फंदे बढ़ गए इसमें तो, तो टोटल सत्रह फंदे इस पे हो गए। अब ये सीधी रो हमको पूरी ऐसे ही कंप्लीट करनी है। जो फंदा मेरा जैसा है मैं उसको वैसे ही बिनूँगी ब्लू वाले को ब्लू और मल्टी शेड वाले को मल्टी शेड से पूरा कंप्लीट करना है। ये देखिए इसमें दो फंदे इधर से ऐड हो गए। अब यहाँ तक हमारा ब्लू का ब्लू रहेगा और मल्टी शेड का मल्टी शेड रहेगा। उल्टी सिलाई पे आएँगे, फिर दो फंदे इसमें ऐड कराएँगे ब्लू वाले, यानी कि ब्लू फंदे हमको इस साइड पे बढ़ाने हैं। तो हर उल्टी सिलाई पे एक एक दो दो फंदे ऐड करते जाएँगे। सीधी सिलाई पे जो फंदा जैसा है वो वैसा ही रहेगा, बट उल्टी सिलाई पे आने पे दो फंदे मल्टी शेड से दो फंदे रोक के उनको ब्लू बनाने हैं। अगर आप बड़ा sweater बना रहे हैं तो इन फंदों को तीन कर सकते हैं, तीन से चार फंदे बढ़ा सकते हैं। फंदे कितने हैं ये उस पर डिपेंड करता है। अब देखिए ब्लू वाले ब्लू हो गए और जो हमारा ये व्हाइट वाला है इसको हम व्हाइट से बिनेंगे, जो आपका बेस का कलर आप लगा रहे हैं। और ये ब्लू ऊन को दो फंदों तक पीछे से ऐसे ले लेंगे, जिससे अभी पीछे हमारे ब्लू बने जो हमको बनाने हैं तो इसमें ये सही से बन के आए, जो फंदा जुड़ के आता है वो सही से आए तो वो वहाँ पे ज्वाइंट सा गैपिंग नहीं दिखती है, वरना फिर वो गैप दिखने लगेगा। और उल्टी साइड पे आएँगे तो इसमें फिर दो फंदे ब्लू के ऐड करा लेंगे।
ये देखिए, फिर से एक बार हम उल्टी सिलाई पे आ गए और ये हमारे जो ब्लू फंदे हैं, इनको फिर हमें वही करना है। इनको अगेन हमने इसमें दो फंदे ऐड करा लिए और बाकी के फंदे हमारे इधर से ब्लू हो जाएँगे। तो इसी तरीके से आपको हर उल्टी सिलाई पे दो फंदे ब्लू के एक्स्ट्रा बनाने हैं, ऐड करने ऐड करते रहने हैं और इस साइड पे ब्लू के फंदे हमारे बढ़ते जाएँगे। इसी तरीके से इसको हम ऊपर तक बिनेंगे, कुछ दूर तक अभी इसको हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। सीधी साइड से मैं इसको अभी एक बार आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, हर जब दो सिलाई पे फंदे बढ़ते हैं तो हमारा ये ऐसे आने लगता है, ऐसे बन के आता है, ऐसे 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 करके हमको ये इसको ऐसे ही बिनना है। ये देखिए, इसको मैंने बिन के कंप्लीट किया और इसका लुक कुछ इस तरीके से बन के आता है। ये इसको इतना बनाया जहाँ तक हमारी बाजू का शेप होना है वहाँ तक, उस लेंथ तक हमने ये डिजाइन बनाई। ये यहाँ से नीचे से लेके बॉर्डर से इसको हम अगर नापेंगे ऐसे, तो इसकी लेंथ बॉर्डर से लेके ऊपर जहाँ तक हमारा घटाने वाला आया है ये चौदह इंच का है। ये हमारा देखिए चौदह इंच का है। और अब यहाँ से मैं इसमें बाजू का शेप करूंगी। तो बाजू के शेप करने के लिए हमें छह फंदे घटाने पड़ेंगे। छह फंदों से इस साइड से, यहाँ से अभी इस साइड से बाजू का शेप होगा और इधर अभी हमारा क्रीम कलर का ही ऊन चलेगा। तो बाजू के शेप में छह फंदों के लिए पहले तीन घटाएंगे, एक, दो और तीन। फिर नेक्स्ट सिलाई पे आएंगे दो और एक। इसी तरीके से छह फंदों का शेप इस साइड पे करेंगे और छह फंदे हमको यहाँ पे घटाने हैं, दो, दो चार, दो छह। और ये वाला जो मेरा डिजाइन है ये ऐसे ही ऊपर तक चलेगा, क्योंकि यहाँ से चूंकि ब्लू पार्ट लगेगा इसलिए पूरा यहाँ पे इसको ऐसे ही करना है। तो अभी मैंने तीन फंदे घटाए और जब नेक्स्ट सीधी सिलाई पे आएंगे तब दो फंदे फिर एक, इस तरीके से तीन दो एक का बाजू का शेप होगा। और लगभग एक से डेढ़ इंच तक, डेढ़ से दो इंच तक इसको बिनेंगे। उसके बाद फिर गले का राउंड शेप करा जाएगा इसमें। तो पहले तीन दो एक करके इसकी बाजू की शेप करते हैं।
ये देखिए ऐसे पूरा यहाँ से बाहा घटाने के बाद तीन दो एक का शेप किया, उसके बाद ये ऐसे बिना एक इंच तो ये हमारा यहाँ से जहाँ से हमारी शेप हुई है टोटल ये दो इंच का शेप से यहाँ तक, ये डिस्टेंस इसका दो इंच का है। और लास्ट के हमारे इसमें पाँच फंदे बचे, ये इस रो पे आके पूरे ब्लू कर दिए। और अब हमारा जो ऊपर का पार्ट है ब्लू कलर से ही बनेगा, ये वाला कलर यहाँ से हमने खत्म कर दिया। और टोटल हमारे जो ये बाजू का ये शेप होगा, ये फाइव इंचेस का है होगा तो इसलिए दो इंच के बाद अब यहाँ से गले का शेप करेंगे। ये उल्टी सिलाई पे आने पे ये चौदह फंदे हमने बिन लिए ऐसे, चौदह फंदे हम, फंदे हमारे शोल्डर पे रहेंगे तो चौदह फंदे ये बिने, प्लस छह फंदे और बिनने हैं, क्योंकि बाद में भी तीन दो एक का ही शेप करेंगे ये। तो टोटल हमारे यहाँ पे फंदे हो गए उन्नीस। अब बाकी के ये फंदे हम यहाँ से दो का एक करते हुए सारे फंदों को बंद कर देंगे। लास्ट के उन्नीस फंदों तक इसको ऐसे ही बंद करेंगे। ये लास्ट का भी एक फंदा घट गया। टोटल हमारे शोल्डर पे जितने फंदे उस साइड पे हैं उतने ही फंदे इस साइड पे हो गए, दोनों साइड पे बराबर हो गए। और अब मैं जब इसके बाद आऊँगी नेक्स्ट सिलाई पे, फिर इस साइड का शोल्डर, एक साइड का गला जो बना रही हूँ इसको कंप्लीट करती हूँ पहले, फिर दूसरी साइड का, इस साइड का बाद में कंप्लीट किया जाता है। ये बाजू हमारी जो ऊपर शोल्डर बाजू की शेप है ये पाँच इंच की है, इसलिए हमको जो इसका गला, गले को घटाने के बाद जो बिनना है वो लगभग पाँच इंच ऊँचा बिना जाएगा। अब तीन सिलाइयों में गले का भी शेप हो जाएगा, जैसे बाजू का शेप किया है उसी तरीके से गले का भी शेप होगा। उल्टी साइड पे आने पे पहले तीन फंदे घटाएँगे। ये सीधी सिलाई कंप्लीट हुई। लास्ट का एक फंदा जब भी कोई शेप करते हैं तो उसको नहीं बनाया जाता है। अब यहाँ पे पहली रो हमारी बिनने के बाद फ़र्स्ट रो है, तो यहाँ पे तीन फंदों का शेप होगा, एक, दो और ये तीन।
नेक्स्ट सिलाई पे आएँगे, नेक्स्ट उल्टी सिलाई पे आने पे दो फंदे घटाऊँगी, उसके बाद फिर उसके बाद नेक्स्ट उल्टी जब उसके बाद की आएगी तो एक फंदा घटेगा। टोटल छह फंदों का गले का भी शेप होगा। और इसी तरह गले का शेप जितने भी शोल्डर पे फंदे रखने हो उस हिसाब से रखने के बाद पूरे फंदे एक साथ घटा के तीन दो एक से गले का, गोल गले का शेप करने का किया जाता है। अब ये सीधी रो फिर हमारी इस साइड से कंप्लीट होगी। लास्ट का जो फंदा है इस पे चूँकि इसको ऐसे ही ले लेंगे, अब यहाँ से दोबारा घटाएँगे क्योंकि लास्ट का फंदा नहीं बिनते हैं, वरना से, वरना उसका शेप अच्छा नहीं आता है, इसलिए लास्ट का फंदा ऐसे ही सिलाई पे रोक दिया जाता है। पहले तीन घटाए और अब दो, ये ऐसे हो गया। और अब इस सिलाई को सीधा बिनने के बाद उल्टी साइड पे आके एक फंदा, सिर्फ़ एक फंदा कटेगा और बाकी के जो फंदे हैं, इस ये शोल्डर के फंदे हो गए, इनको हम पूरा पाँच इंच तक बिनेंगे। जहाँ से हमारा बाजू का शेप हुआ है वहाँ से पाँच इंच तक पूरा कंप्लीट करना है। इसमें आगे और पीछे दोनों साइड पे गले का शेप मैंने करा हुआ है। देखिए लास्ट का फंदा ऐसे ही रोक लिया जाता है। बार बार मैं इसको इसलिए बताती हूँ जिससे जो इसका शेप हो वो बहुत अच्छे से आए और साइड का एक फंदा रोकने के बाद इसको उल्टी से, जिस साइड से भी आप घटा रहे हो, सीधी साइड पे घटाएँगे तो सीधी साइड पे और उल्टी साइड पे घटता है तो उल्टी साइड पे एक फंदा रोक के तब इसको घटाया जाता है।
और अब हमारे पूरे गले के जितने भी फंदे घटने हैं, पूरा, पूरे घट गए हैं और ये शोल्डर पे इतने फंदे जितने हैं, चौदह फंदे बचे ही हमको चौदह फंदे शोल्डर पे लेके जाने हैं। और ये शोल्डर यहाँ से इसको नापा जाएगा, यहाँ से यहाँ से पाँच इंच तक का ऊपर इसको बस इतने ही फंदों से सीधा सीधा कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से इस साइड का भी गला गला इस साइड के भी गले को बनाया जाएगा। तीन दो एक से शेप करेंगे और फिर पूरा ऊपर तक पाँच इंच तक इसको बिना जाएगा। ये देखिए ऐसे पूरा ये पाँच इंच का मेरा बन गया और ये गले का शेप हो गया। अब इस साइड वाले पोर्शन को बनाने के लिए यहाँ पे जब भी गला बनाएँगे, इस कलर का नेक्स्ट कलर का ऊन जो बॉल है, जिस कलर से भी आप गला बना रहे हो तो हमारा ब्लू कलर का चलेगा। तो यहाँ से अब तीन फंदे घटाते हुए ऐसे इस बॉल को यहाँ पे मैं लगा रही हूँ, ऐसे एक घटाया, दो घटाया और ये तीन। तीन फंदे घट गए। बाकी के फंदे ये ऐसे ही बिने जाएँगे। और इस, जिस तरीके से इस साइड का ये शोल्डर कंप्लीट किया है, गले का पूरा यहाँ से यहाँ तक, इसी टाइप से इस साइड का भी पूरा मैं कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए, ये मेरे दोनों साइड के गला पूरा कंप्लीट हो गया, फ्रंट पार्ट का भी और जो मेरा बैक पार्ट है, बैक पार्ट में मैंने इसमें इसमें यहाँ से जो गला घटाया है, दो इंच का इसमें पीछे साइड पे शेप किया हुआ है। चूँकि बच्चे का गला है तो पहनाने में दिक्कत ना हो, इसलिए इसमें पीछे भी शेप किया है, वरना मैं पीछे गले का शेप नॉर्मली बहुत कम करती हूँ, क्योंकि ऐसे ही गला फिट आ जाता है। चूँकि बच्चे का है, खोलूँगी नहीं इसको, शोल्डर से बंद करना है, इस वजह से इसमें दोनों पार्ट में शेप किया हुआ है। अब इसमें कंधे को अटैच कराऊँगी, एक कंधा इस साइड का कंधा जो ये मेरा राइट साइड वाला है, ये जो आएगा पार्ट, ये मैं जो इसमें बैक यहाँ वाला है, इस फंदों को मैं सिलाई उस पे पिन पे ले लूँगी और सिर्फ एक शोल्डर को अटैच कराऊँगी, ये वाले शोल्डर इसमें अटैच होंगे।
ये देखिए, ये शोल्डर अटैच हो गया। और अब इसमें गले के फंदे में उठाऊँगी तो ये इस वाले अभी इस वाला शोल्डर बाद में जोड़ूँगी तो यहाँ से फंदे पूरे मुझको उठाने हैं। यहाँ से मैं सिलाई पे ऐसे डाल के, जैसे नॉर्मली हम फंदा उठाते हैं गले के लिए, वैसे उठाऊँगी, मगर इसमें अब गला जो है मैं इसमें नीचे जो बेस का कलर है मल्टी शेड का उससे बनाना है तो मैं यहाँ से फंदे सारे इसमें उठाती हूँ गले के लिए। ये पूरे फंदे इसमें यहाँ से यहाँ तक उठाए, ये टोटल हमारे 105 फंदे उठे हैं आगे से पीछे के पोर्शन में, पूरा यहाँ से दोनों साइड के शोल्डर्स को मैंने पिन पे ले लिया है और इन फंदों को एक सीधा और एक उल्टे का बॉर्डर कंप्लीट करके ऊपर तक बनाऊँगी। ये देखिए पूरा मेरा गला ऐसे बन के कंप्लीट हो गया, ये देखिए ऐसे। और इस गले का जो हमने इस गले को मैंने सुई से उतारा है, इस गले का वीडियो, गले को सुई से कैसे उतारना है और जो इसमें frill लगाई है, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी पहले अपलोड कर चुकी हूँ। तो इसका आप साइड में ऊपर ऊपर साइड में इसका लिंक ओपन है, आप उससे भी देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका पूरा डिटेल दिया हुआ है, उससे क्लिक करके आप इसमें frill और प्लस एक गला कैसे बनाया है इसको देख के बना सकते हैं। ये देखिए इसकी स्लीव मैंने तैयार करी। स्लीव को मैंने ऐसे ही बनाया है जैसे मैंने frill वाला बॉर्डर बनाया था, वैसे frill इसको बनाया है। और इसकी स्टार्टिंग जो है करी है चालीस फंदों से करी है, फिर धीरे धीरे इसमें फंदे बढ़ाते गए। ये देखिए ऐसे हर तीसरी सिलाई पांचवी सिलाई में फंदे बढ़ाए, तीसरी सिलाई में बढ़ाए, फिर कुछ दूरी से पांचवी सिलाई में फंदे बढ़ाए। तो टोटल ये फंदे हमारे जो यहाँ पे आए ऊपर, जहाँ से हमारा ये शोल्डर बाजू का ये शेप हुआ है, यहाँ पे इसमें 65 फंदे हो गए। तब मैंने इसको घटाना शुरू किया और यहाँ से जहाँ से हमने इसमें बाजू घटाई है आ, वो लंबाई इसकी यहाँ से ऐसे नापेंगे अगर आप तो।
ये वाली पूरी हमारी जो लंबाई आती है, ये हमारी ऐसे देखिए लगभग साढ़े बारह इंच की, तेरह इंच से थोड़ा कम है। और इसको पहले हमने इसमें जो शेप किया छः, तीन, दो और फिर एक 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 करके पूरे फंदे ऊपर तक घटाते हुए आ गए। जितने फंदे हमको घटाने हैं जितनी लेंथ तक हमको घटाना था उतनी लेंथ तक मैंने घटाया। और जब हमारी स्लीव की लंबाई कंप्लीट हो गई, ये हमारी लंबाई इसमें आई है पंद्रह इंच की, तो इतनी लंबाई कंप्लीट होने पे मैंने इसको बंद किया। और अब इस स्लीव को अटैच कराएँगे शोल्डर वो स्वेटर्स में। जब इस sweater को सिलेंगे तो सबसे पहले इसमें ध्यान देने वाली बात ये रहेगी कि जब आप इसको नीचे से स्टार्ट करेंगे यहाँ से सिलना, तो यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे। जो ये वाली हमारी frill है इसको हम अभी नहीं सिलेंगे, इसको अंदर ऐसे दबा के यहाँ तक पहले सिलेंगे, पूरा sweater कंप्लीट कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक सिलना। फिर बाद में दोनों जो हमारी frill है इनको एक साथ सिलेंगे, क्योंकि वो अगर इसी में अटैच करा देंगे तो फिर राउंड शेप उसका क्लियर नहीं आएगा। तो इसको यहाँ से नीचे से सिलना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जो frill है इसको मैंने ऐसे अंदर डाल दी, इसको नहीं सिला, जो ब्लू कलर से frill बनाई है, बाकी का ये पार्ट सिला जाएगा पूरा। जहां से भी आपने frill लगाई है वो पूरी frill को अंदर दबा देंगे और ये जो इसका नीचे का पोर्शन है इसकी सिलाई करेंगे।
ये देखिए साइड का पार्ट जो मैंने ज्वाइंट करा, ऐसे पूरा ज्वाइंट हो गया, नीचे से frill आई और ये जो ब्लू वाली frill है इसको ऊपर मैंने ऐसे छोड़ रखा है, तो इसको आप इन दोनों frill को एक साथ इसमें अटैच करा देंगे ऐसे पकड़ के, जिससे frill का पोर्शन ऊपर रहेगा और ये अलग से ही ऊपर दिखती रहेगी कि लगी हुई है, और नीचे का पोर्शन एक वो अलग हिस्से में दिखेगा। इसी तरीके से इसकी जो स्लीव की frill है उसको भी अलग जोड़ेंगे और बाकी सिलाई पूरी sweater की एक साथ करेंगे। ये देखिए जब ये जुड़ता है तो ऐसे ये वाला पार्ट ऊपर हो गया, ये देखिए ऊपर है, ये वाला नीचे है। इसी तरीके से इसके स्लीव को भी जोड़ेंगे तो जिससे ये पूरा हमारा एक साथ पूरी frill दिखती है और ये हमारी नीचे की पोर्शन अलग दिखता है।
ये देखिए पूरा ये तैयार हो गए, सिल के पूरा तैयार हो गया और ऐसा इसका लुक आया। ये फाइनली इसका लुक बनके ऐसा दिखता है। गले में इसमें frill है और ये स्लीव्स में frill डालते हुए पूरा इसको ऐसे तैयार किया। इसके नीचे की फ्रिल्स भी बहुत प्यारी लगती हैं। तो फ्रेंड्स आज का हमारा ये जो sweater का ट्यूटोरियल है कैसा लगा आप हमें अपने कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने लाइक सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो ज़रूर कर दें। बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.